फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं ये ch341a ये mini programmer है। इस प्रोग्रामर के मदद से आप एलईडी का जो Flash ic है, इस आईसी को आसानी से कॉपी कर सकते हैं। और टीवी का भी जो सी आर टी टीवी है, सी आर टी टीवी का जो मेमोरी आईसी होता है 24 सीरीज का, उस आईसी को भी कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस में दोनों आईसी कॉपी, दोनों सीरीज का आईसी कॉपी कर सकते हैं आप आसानी से। और इस प्रोग्रामर आपको मार्केट में 500 या 300 रुपया में आसानी से मिल जाता है। तो इस प्रोग्रामर के साथ एक आईसी होल्डर है। इस आईसी होल्डर के मदद से आप आसानी से बिना सोल्डर करके आप सेट आईसी को प्रोग्रामर के साथ सेट कर सकते हैं, ठीक है। एकदम आसानी से सेट कर सकते हैं। देखिए इसको इस तरह से फिट किया जाता है और इस लॉक को दबाने से लॉक लॉक हो जाता है, ठीक है। और बहुत ही सुंदर ये प्रोग्रामर है। और इसमें दो सीरीज का आईसी होता है, 25 सीरीज का जो आईसी है और 24 सीरीज का जो आईसी है, ये दोनों सीरीज का आईसी को प्रोग्राम करते हैं इस प्रोग्रामर के मदद से। तो इसका देखिए दोनों साइड है, दोनों साइड का एक साइड है 25 सीरीज का जो आईसी है, वो आईसी को 25 सीरीज का जो आईसी है और 24 सीरीज का आईसी है, दोनों सिंबल के मदद से दिखाया है। और इस साइड में 25 सीरीज का और इस साइड में 24 सीरीज का आईसी बिठाना है, वो भी देखिए इस सिंबल के साथ एक बार अच्छा से दिखाया है। और इसके साथ देखिए कैसे बिठाना है, एक साइड में एक डॉट दिया हुआ है और डॉट के नज़दीक जो पिन है वो एक नंबर पिन है। और इस पिन को आपको जब भी इस आईसी को सेट करेंगे उस एक नंबर पिन को उस साइड में हिसाब से सेट करना है आपको, ठीक है। जो एक नंबर पिन है तो उसको एक नंबर में सेट करना होगा। देखिए अब हमारे पास एक आईसी है, 25 सीरीज का आईसी है। आईसी का नंबर एक बार देख लीजिए, 25Q64, ठीक है। 25 सीरीज का एक ईप्रोम है और एलईडी का। इस ईप्रोम को हम प्रोग्राम करेंगे, ठीक है। देखिए इसका जो एक नंबर पिन है उसके पास एक डॉट है, ठीक है। डॉट के पास ही जो पिन है वो एक नंबर होता है, तो इसको एक नंबर को हम घुमा लेते हैं इस तरह ताकि आसानी से फिट कर सकूं, ठीक है। देखिए इसको इस तरह इस प्रोग्रामर के अंदर डाल दिया और इस ऊपर को प्रेस करके इसको सेट करना होता है, ठीक है। और एक बार सेट कर दिया तो वो आईसी लॉक हो जाता है। और इस देखिए आईसी लॉक हो गया और इसको कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। देखिए हमने इस प्रोग्रामर को कंप्यूटर से कनेक्ट किया और जो पावर इंडिकेटर है वो जल रहा है, देखिए। और पावर इंडिकेटर के साथ एक और भी एक इंडिकेटर है जो रन इंडिकेटर है, वो आप जब प्रोग्राम करेंगे या कॉपी करेंगे इन इन प्रोसेस के टाइम ये ऑन होगा। चलिए कंप्यूटर का स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं। फ्रेंड्स, ये mini programmer के जो software है वो software है, इस software को हम इंस्टॉल करेंगे पहले। तो इंस्टॉल करने से पहले हमारा जो कंप्यूटर में एंटीवायरस सिस्टम है उस एंटीवायरस को डिसेबल करेंगे, ठीक है। क्योंकि डिसेबल नहीं करने से इसका जो फाइल है उसको डिलीट कर देता है इस एंटीवायरस ने और इसको रन नहीं होने देते। तो इसको डिसेबल करेंगे पहले एंटीवायरस को, थर्टी मिनट के लिए डिसेबल करते हैं और हमने थर्टी मिनट के लिए सेट कर दिया डिसेबल, ठीक है। और इसको देखिए, इसको इंस्टॉल करते हैं। पहले इसको अनजिप करेंगे इस फोल्डर के अंदर, तो इसमें क्लिक करना है, राइट क्लिक और एक्सट्रैक्ट हेयर करेंगे। देखिए इसमें और एक फोल्डर है, फोल्डर आ गया है और सब इस फाइल के अंदर, फाइल्स के अंदर देखिए सब नीचे दिया हुआ है। इस, इस जो सेटअप है, इस दो सेटअप को आपको, इस दो ड्राइवर सेटअप जो है इस फाइल नहीं, इसके ऊपर जो दो फाइल दिख रहा है आपको, इस दो फाइल को इंस्टॉल करना है पहले, ठीक है। देखिए ड्राइवर इंस्टॉल सक्सेस दिख रहा है और एक है ड्राइवर, इस ड्राइवर को भी इंस्टॉल करना है। जैसे आप इंस्टॉल हो जाता है फिर आपका ऊपर में देखिए और एक ई एक्स सी फाइल है, इसको ओपन करना है आपको।
इसमें डबल क्लिक करते हैं। देखिए ओपन हो गया इस सॉफ्टवेयर। और पहले देखिए नीचे में लिखा है डिवाइस स्टेट कनेक्टेड दिखा दिखा रहा है। इसका मतलब जो हमारा कॉपियर है, प्रोग्रामर है, वो कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो गया है। और इसको डिटेक्ट करेंगे। जैसे जैसे आप डिटेक्ट करेंगे आपका जो प्रोग्रामर के अंदर जो आईसी लगा है उस आईसी कौन कौन सा ब्रांड का है और किस नंबर है वो आपको दिखाएगा। देखिए विनबॉन्ड का दिखा रहा है और इसका जो मेमोरी नेम है दिखा रहा है W twenty four Q sixty four, ठीक है, जो हमने दिखाया था पहले आपको। तो इस आईसी के अंदर हम एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे, प्रोग्राम करेंगे और फिर दिखाएंगे कैसे आईसी के अंदर का प्रोग्राम कैसे सेव करना है आपको, ठीक है। पहले एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर देते हैं। ओपन में क्लिक करेंगे और इसमें सबसे ऊपर है देखिए A O C thirty two inch, इस सॉफ्टवेयर को हम प्रोग्राम करेंगे इस आईसी के अंदर, ठीक है। तो इसमें इस सॉफ्टवेयर, इस बिन फाइल को हम ओपन करेंगे। देखिए जैसे हमने ओपन किया और बिन फाइल के अंदर जो डाटा है वो लोड हो गया है इस स्क्रीन में। और इसको हम प्रोग्राम करेंगे। ऊपर में देखिए दिया हुआ प्रोग्राम बटन, उसमें क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट होने तक आपको वेट करना है। और देखिए हंड्रेड परसेंट हो गया है, ठीक है। इसका मतलब है आपका जो प्रोग्राम है वो आईसी के अंदर राइट हो चुका है और आपको इस आईसी को निकाल के सेट में बिठाने के लिए रेडी हो गया है, ठीक है। फ्रेंड्स, इस तरह इस एलईडी का जो फ्लैश आईसी है इसको प्रोग्राम किया जाता है। और फ्रेंड्स, जो एलईडी का जो आईसी है, आप चाहे तो इस आईसी के अंदर का जो बिन फाइल है इसको आप कॉपी करके सेव कर सकते हैं। वो भी हम दिखाएंगे दिखाएंगे आप लोगों को कैसे सेव करना है ताकि बाद में आपको काम में आ सके। चलिए इसको कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं और इस सॉफ्टवेयर को एक बार रिस्टार्ट कर लेते हैं।
पहले एग्ज़िट करेंगे और फिर दोबारा ओपन करेंगे। देखिए, और इस बार जो प्रोग्रामर है उस प्रोग्रामर को कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने से के बाद फिर आपको डायरेक्ट जो ऑप्शन है उसमें क्लिक करना है। जैसे आप डिटेक्ट करेंगे वो आपका आईसी का नंबर दिखाएगा दिखाएगा। और इसमें देखिए एक रीड बटन है, उस ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। जैसे आप रीड बटन में क्लिक करेंगे आईसी ऑटोमेटिकली रीड हो जाएगा और उसके अंदर जो डाटा है वो अब पहले की तरह स्क्रीन में आ जाएगा। ठीक है, जैसे आपको स्क्रीन में आ जाएगा, उस देखिए सारे के सारे डाटा स्क्रीन में आ गया है। तो इस डाटा को आपको सेव कर लेना है। ठीक है, तो इस डाटा को सेव करने के लिए आपको इसमें ऊपर में देखिए ओपन के ओपन ऑप्शन है, ओपन ऑप्शन के बगल में जो सेव ऑप्शन है इसमें क्लिक करना है और आपको जहां सेव करना है उसका लोकेशन चूज़ कीजिए और इसके एक फाइल नेम दे दीजिए। हमने दे दिया A O C thirty two inch और इसको सेव कर लेते हैं। चलिए देख लेते हैं कहाँ सेव हुआ। हमने तो डेस्कटॉप में सेव किया, तो देखिए जो बिन फाइल था वो सेव हो गया। तो इसको इस तरह इस उस सॉफ्टवेयर को उस फ्लैश आईसी के अंदर जो प्रोग्राम था उस प्रोग्रामर प्रोग्राम को हमने सेव कर लिया। और दोबारा कोई टीवी आए इसका जिसका प्रोग्राम ख़राब है उसको फ्लैश आईसी के अंदर इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके दोबारा ठीक कर कर पाऊँगा। तो इस तरह इस सारे चीज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, ummid karta hu इस video आपको अच्छा लगे और आपको कुछ जानकारी दे सकूं तो अच्छा मुझे भी लगेगा। तो फ्रेंड्स, मेरे video को एक लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.